वेलकुम भाई गोस्तों आज आपके सामने एक नए टॉपिक की साथ फिर आजिरू कल मैंने आपको कंपणी से लेटेट बहुत सारे टॉपिक के बाद में इस्प्रेंग किया और आज जो टॉपिक में लेकि आया हूं आपके सामने जिसको और फ़दर इस्प्रेंग करना है वह है क्याबिटल सब्सक्रिप्शन फॉर कंपणी यारी कंपणी फॉर बिजलता है तो कफी बड़े अमांट पर चलता है छोटे मोड़े अमांट पर नहीं जलता तो क्या प्रोसीजर है उसके लिए उसके बारें बात करते हैं तो सबसे पहली चीज अगर एक सब्सक्राइब करने की सब्सक्राइब कोंपनी करता है उसके पास मेंबर की स्टेंथ होती है और मिनीमम दो दो होता है जो मैंने आपको कर वीडियो में बताया था तो में चीज़ है आए सबसे पहले देखते हैं कि एक्जाक्ति हमें क्या क्या चाहिए यानि क्या प्रेंट के लिए या सब्सक्रिप्शन जिसे कहते हैं तो उसके बाएं दिस्क्रेशन होगा सबसे पहला से भी एप्रूवल बिलकुल तो से यह में में है सब्सक्राइब दोनों लिए कवन है चाहिए पॉब्ली आपक्पानी या प्राइबिट नीए हो क्योंकि दोनों क केसिस में शेर्वोल्डर्स के इंट्रेस्ट को प्रोटेट करना सेवी का काम है सेवी का फुल फॉर्म है सेक्यूर्टी एंड एक्सचेंज बोर्ड फिंडिया यह वह ऑटनॉमस बॉड़ी है जो कि जितने भी सेक्यूर्टी जैनि और शेयर हो या डिबेंचर हो बॉन्ड हो कोई और गरों कूंप के रूप के दिनसल्ट ही जैनी करती है। अगर कोई इंवेस्टर किसी इंट्रेस करता है उसका सबसे बडा Sr. लसको कहीं कंपनी भाग तो नहीं जाएगी हमें नुशान तो नहीं होगा हमारा पैसा डूबेगे तो नहीं तो कोई भी कंपनी जब फर्मिशन का मतलब कि सभी से पहले लेना होता है और तो सभी ने ओके किया उसको सारे उसके दॉक्ट्पमिट्स देखें फिटिस्वाइब हुई और उसने येस कह लिया तभी वो पबेश सब्सक्रिप्षें यानि पब्लिक इमिडेशिन कर सकती है काम नी वरना उसे सभी इंसिट्यूट की जरुवत इसलिए पड़ी क्योंकि पहले भी ऐसे सब्सक्रिप्शन हुआ करते थे लेकिन उसमें बहुत ज्यादा हो रहा थे यानि लोगों से सब्सक्रिप्शन यानि कापिटल तो यानि शेर बेज दी जाते थे और फिर उसे पैसा जमा किया ऐसा खा सब्सक्रिप्शन की था मकसद था कि जितने भी शेयर होटर्स थे उनके इंट्रेस्ट को प्रोटेट किया जाए यानि उन्हें किसी भी तरीके से कंपनिया एक्सप्लॉइड ना कर पाए इसकी लिए सभी को बनाया गया तो इसमें जादा ताइन ना देते हुए आगे इसने वीडियो में शूट करूँगा उसमें मैं आपको सेमी की पूरी डिटेल होगा कि सही एक्धाक्री है क्या काम करता है और उसका हेड़ड कौन है उसकर शक्चर क्या है वगर हो यह से कि फािलिंग गो प्रोस्पेक्टर यानि यानि प्रॉस्पेक्टर वो डॉक्युम चितने भी डीटेल रही सब प्रॉस्पेक्टेंग की है मतलब कितना बॉरोड है कितना खुद का सेलफ यह पिर लिखी होती है और चीज़ और अगरॉट प्राइब कितने को पीड़ाप हो चुके हैं कितने अन पीड़ाप है तो प्रॉस्पेक्टर कंपणी का एक शौट ब्रीफ लेके चलता है उसके प्रीवियस परफॉर्फॉर्वेंस को शो करता है यह कंपणी ने कैसा अब तक बिजनस किया है और आगे आपको किस तरिके के र अब यानि जब पब्लिक कंप्प्री पब्लिक इंविटेशन ते निकलती है तो उसके पास यह तीन लोग होने बहुत जरूरी है जिनके नाम यहां मैंने लिख्या हुए है पहला बैंकर्स दूसरा ब्रोकर्स तीसरा अन्डर राइटर इन तीनों के बात कर लेते हैं तीनो का मतलब अलाकर में जीज़ है कि जैसे जो मेरे हैं कॉमर्स के जो भी मेरे फॉलोवर्स है इस मेरे यूट्यूब चैनल पर उनको यह मालूम होगा पी जब कंपनी शेर्स को पब्लिक इनूटेशन के लिए भेजती है यानि उन्हें लांच करती है तो उस लांचिंग के बा इस जाहिए तो उस दस हजार क में भी थासब कंपनी ने प्रिस्खार किया हुआ है आप उसके ब्रोक से दर्भ pड की हो तो अब साइब हो और ला नहीं करते हैं तो को फ Complwny दो तरीके से मार्केट में अबने शेर्ण को सुब्सक्राइब पहला है ऑई प्रियों एक within दो अप्सक्रिप्यों के है इस तरीके से तो अब में चीज़ एक होंगा कि आई आप इसके बारे में और आगे बाद करते हैं तो बैंकर्स हो गए यानि बिना बैंकिंग सेक्टर के आपका पॉसेक्शन पॉसेबल नहीं हो पाता यहां पर में चीज़ है कि बैंक के थ्रू भी पेमिट आते हैं और दिये जाते हैं ब्रोकर्स के थ्रू आपको पॉब्लिक ली पहुंचाए जाता है और उसकी लिए थोड़ा बहुत कमिशन ब्रोकर्स ले कि टीज़े तरह के अपने पास ले लेना इसको मैं थोड़ा लाइबरोट करता हूं अंडराइटर में होते हैं जब आप अंडराइट के शोर्ष यानि अंडराइट आपको एक शोरस दे देते हैं कि इस कंडिशन में वहीं होता हो तो आपको अब देविए आपकर अपने सब्सक्राइब करने हुए तो मैं 80% सब्सक्राइब करने हुए in case of market crisis लेकिन अंडर राइटर कभी भी 100% नहीं करता सिर्फ 80% लिए वो लाइवल होता है बाकी 20% आपको कुछ तो 80% लिए आपको अशुरेंस देता है वो बगादा पेमिंट कर देंगे लिकिन उसके बंद्रे में उसको कमिशन दिया जाता है कमिशन्षेंन फिक्स और फ्लेक्सिवल डोनों होते हैं यह परसेंटेज भी हो अद्धसीं आपकी बैसिक्लिन रिस्क अंडर्टेग्र होते हैं आपकी और अश्योर लास्ट मिनिमुमस सब्सक्रि करीदिना तो अगर ने 100 मार्किट में लाउंज किये हैं सो मिनिमाउन कंपनी को कम से कम 25% मुस्ट होता है मार्किट में अपना बजन शुरू करने के लिए यह मिनिमम सबस्क्रिप्शन का जो रूल है यह सभी इस वह तर इस लगायवा है टाकि जितने भी शेयर फोल्डर उनके राइट्स और इंट्रेस्ट को प्रटेट के जा सके कभी में होता है कि अगर मिनिम्म सब्सक्रिप्शन आपको नहीं मिला तो कंपनिया करते हैं कि जिदना भी मिलता था क्योंकि वह कंपनी फार बिजनस को जो सब्सक्रिप्शन मिलेगा वह लाखों करोड़ो आप आगे बढ़ेंगे और हाँ सब्सक्रिप्शन नहीं मिल जाते हैं कि आप तब कर इसके बहुत कुछ है तो मैं उसके साथ अभी आपके सामने बेच होता हो एक इस हो जस्तें वीलियों से कीकर इस ते हुना तो असंपने लिए थेसथपिकैट जान के से पार्पा रहे हैं वह रिपाएं चारमियर को सब्सक्राइव करेंशेश्थ बहुत बहुत चीज़ है तो पहला सभी एक ऑटनॉमस बॉड़ी है जिसने गाइड लाइन्स इसू कर रखे हैं कंपनी के लिए कि आप क्या क्या करना है कैसे करना है और हां खासकर अपनी इन्वेस्टर के राइट्स को प्रोटेट करते हुए चलना है ताकि उन्हें कोई प्रोटेशन होता है तो आप एक खिलाब लीगल प्रोटेक्टीशन होंगे यह विल बी प्रोटेट फॉर एप फर एजन एवरी फ्रॉड और एफ यॉर इंवेस्टर सफर संदोस फ्रॉड नेडियों बिएबल बताया तो सभी अप्रूबल में में चीज़ है कि सभी मैंने बताया और नमोस बॉड़ी है जो कि मार्केट सेक्रिटी स्री कंपनी की मार्केट सेक्रिटी जिसमें शेर डिवेंचर दोनों काउंट के जाते हैं उनकी लिस्टिंग यारी री स से लिटेड गां करती है और इसी रिजिस्टेशन प्रोसेस में वह उसकी ऑथेंटिसीटी को भी चकार लेती है तो जय से वीसे घ्रवल मिलता है दूसरा काम कमपनी के लिए होता है फाइल करना लेकिन अगर फाइल नहीं हो पाद आ तो प्रॉस्पेक्टिर्स का एक substitute कह सकते हैं कि उसके इन लिए वनदर ऐसे statement को भी हम फाइल कर सकते हैं जो कि फ्रॉस्पेक्टिस की equivalent ह होता है ठीक यानि हम एक उसका फॉर्माट है एक लीगल लीगल साइज या पेपर का उसमें आप प्रॉस्पेक्टर्स को फाइल कर दीजिए और फाइल करने बार उसमें फिर आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं अब आप लोग यह सुचाएं कि यह बार बार में प्रॉस्पेक कईटर्स कता। मसे प्रॉस्पेक्टर्स कि लिए एक बॉक फाइल को एक दोकिमेंट होता है इसके साइल डई लखियी होता है व्मायरप कैपिलिचंस्यल लिखा होता है और उसके जो उसके पीजिटी के लिए प Saudi kına होती है कि आप आईए हमारी सेक्योर्टी को खरे दिये अपनी क्यापिटल हमें कॉंट्रिब्यूट कीजिए हम आपको उस पर अच्छा रिटार ऑफर करेंगे और वह करता है कंपनी टू कंपनी में और बिजनस तो बिजनस में तीसरा है अप्वानमें अपने इसी वीडियो म वह में लेक्टर में मतताया था कि bankस के नवाता और बाफ topics की जरूत होती है ब्रोकरज की जरूत होती है अपने से इसे सब्सक्राइब करना सकते हैं और लास्ट है मिनिमम अपर चराएब करता हूं के स्टार्टिंस को चलने लिए अगर मुझे बिसने में पैसों की ज़रूर पड़ी कि अगर तो वहां पर मैं क्या करूंगा कि मैं अब मैंने किया है मैंने उसका 25% मुझे मिलना चाहिए ताकि मेरे business cooperation शुरू हो जाए चल पड़े तो उसी minimum subscription को सभी ने mandatory करके रखा हुआ है कि जब तक आप को 25% का subscription ना मिल जाए आप business को शुरू नहीं कर सकते और हाँ कोई और ट्रांसफर नहीं ले सकते जब तक मैं ना को जैनि सभी ना का है तब तक आप ट्रांसफर नहीं ले सकते तो अगली heading है इसी में जो कि मैंने formation of company का जो steps मैंने बताये थे procedure उते उसमें अब last है commencement of business का जिसको मैं इसके बाद समझाने वाला हूँ तो stay tuned with my channel I'll be back in minutes का जो factors है उसे देखते हैं क्योंकि अभी लग हमने a और b पढ़ा है जिसमें सब जिसमें कई अलागर प्रसीजर थे अब बात करता हूं c की c में commencement of business तो business यानि business को शुरू करने के लिए क्या-क्या व लीगल फॉर्मलिटी थे उस पर नजर डालते हैं सबसे पहला prospectus या या प्रस्पेक्टर आपको प्रस्पेक्टर करना हूं या उसी के जैसा substitute या नहीं उसका एक option आपको ले की साथ चलना होगा तब ही आपको आगे business स्कृष मेकर हूं इसे वीडियो के फिरिविविश। में कि मिन्डेटरी कर दिया गया सेट की तरफ से कि आपको बनेकर अगर य numb करना है अगर आपको बिजनेस चलाना है प्सकेट करना rays तो जितना आपकी total authorized capital है उसका 25% आपको minimum लाना ही पड़ेगा इंवस्टर से और तब तक आप business operate नहीं कर सकते हैं और नहीं आपको मतलब मेंने के लिगा निशन दिये जाएगा और नहीं आप public invitation कर पाएंगे आगे अगे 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 unless and you get the minimum subscription of 35% of the total authorized capital qualification shares का मतलब है एक public company में director को सबसे बड़ा रोल दिया जाता है तो एक director को अपने आप qualified यानि एक member बताने के लिए company के shares को subscribe परना होता है और तोरण payment भी करना होता है वरना कोई भी investor public company में विश्वास नहीं करे क्योंकि मैंने कहा था कि shareholders के बाद जो second majority आती है जो कि main character soul होते ही company को होते है directors बेना directors के कोई company नहीं चले जा सकती तो main है कि directors को अपने नाम से यानि अपना भी subscription में दिखाना होता है तो पच्चे सब्सक्राइब करने होता है और तुरंत payment करना होता है तकि वो as a qualified member as a director of the public company अपने आपको दिखा सके और public invitation करवाने में help कर सके चौता declaration declaration में main आपका आता है कि हां कि हम एक registered company है सबी ने हमें अप्रूफ कर दिया है हम हमारी securities है वो stock exchange पर लिस्टर है यानि registered है हम एक authentic company है legally registered है legally proven है आप हम पर विश्वास कर सकते हैं और हमारे में invest कर सकते हैं that is not as declaration ठीक अड़ लास्ट स्टाटिजरी डिकलेरेशन सब्सक्राइब कंपनी की तरफ से होता है लेकिन उसमें main चीज है कि रिजिस्टार कंपनी में एक written document कंपनी को फाइल करना होता है है जिसमें यह लिखा होता है कि हमने जो companies act 19 सारी companies act 2013 में जो भी legal provisions थे हमने वो सारे फॉलो की है we have abide by all the legal provisions which are stated in companies at 2013 and अब हमें legal legal recognition भी मिल चुका है हम legal status पास चुके हैं यह सारी details आपको strategy declaration में लिख कर गए यानि एक particular format उस पर नोटिफाई करना होता और फिर उसे से भी को और जितनी भी इसमें parties हैं उन सबको एक यह copies की भिजवानी होती है तभी आपको business commencement certificate मिलता है यानि एक public company को business commencement certificate तभी मिलेगा जब यह सारी formality story कर लेगी खासका strategy declaration को इस पर emphasis इस वज़े से हैं क्योंकि strategy declaration register of company के पास भी जाएगा सेभी के पास भी जाएगा company affairs ministry के पास भी जाएगा और एक copy company के पास खुदर रहती है for the proof in future तो आज दिने वीडियो में आपके इतनी topics के cover करूंगा मेरे next video में आपको documents required to register a company sorry I am repeating it again documents required to register a company के बारे में आपको बताऊंगा वो में नेक्स वीडियो में होगा तो आपको इसकी regarding जो भी कोई doubt हो you are most welcome to post it at the end of this video so thank you